आज Roti noodles बनाएँगे। इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। हर किसी को घर में रोटियाँ बच जाती हैं, अगर काफ़ी रोटियाँ बच जाता है तो इस तरह से Roti noodles बनाइए, खाने में बहुत tasty लगता है। तो बनाना शुरू करते हैं। एक रोटी लेंगे, इस तरह से इसको फोल्ड कर देते हैं। अब इसको पतले पतले स्लाइसेस में काट लेंगे। मेरे पास छः रोटी बची हुई है, इसी तरह से इसको कट कर लेते हैं। अगर आपके पास तीन चार रोटी भी बची हुई है तो उसे भी बना सकते हैं। इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। बाकी की रोटी इसी तरह से कट कर लेते हैं। एक रोटी कट कर कर दिखा दिए, बाकी रोटी इसी तरह से कट कर लेते हैं। छः रोटी को कट कर लिए। अब आगे के प्रोसेस में चलते हैं। पैन को गैस पे चढ़ा दिए हैं, इसमें तेल भी डाल दिए हैं। तेल गरम हो गया है। अब इसमें बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे, बारीक कटा हुआ हरी मिर्च, हल्का सा इसका कलर चेंज होने देते हैं। अब इसमें एक छोटी बॉल प्याज डालेंगे। प्याज को लंबे साइज में काट लिए हैं, इसे भी हल्का सा भून लेते हैं। अब इसमें शिमला मिर्च डालेंगे। शिमला मिर्च को लंबे लंबे स्लाइसेस में काट लिए हैं। प्याज और शिमला मिर्च को दो मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज और शिमला मिर्च को लगभग दो मिनट भून लिए हैं। अब इसमें दो छोटी बॉल पत्ता गोभी डालेंगे। सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हल्का सा सॉफ्ट होने तक सब्जियों को भूनेंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखे हैं। सब्जियों को ज़्यादा देरी तक नहीं पकाएंगे, हल्का सा ही सॉफ्ट होने तक भूनेंगे। सब्जियां हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें मसाला डालेंगे। हल्दी पाउडर एक छोटी चम्मच, काली मिर्च पाउडर आधा छोटी चम्मच। मसाला को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसे भी थोड़ा सा भून लेते हैं। अब इसमें सॉस डालेंगे। सोया सॉस दो चम्मच। गैस को लो फ्लेम पे कर दिए हैं। अब इसमें टमाटो सॉस डालेंगे दो चम्मच।
चिली सॉस दो चम्मच। सॉस को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आप तीखा कम पसंद करते हैं, चिली सॉस कम डाल लें। सॉस अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें कट किया हुआ रोटी डालेंगे। सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। लगभग इसको दो से तीन मिनट तक इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स भी हो जाएगा। अब इसमें नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। गैस को मीडियम फ्लेम पे रखे हैं। नमक भी अच्छे से मिक्स हो गया। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरी धनिया डालेंगे। हरी धनिया को भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। लगभग दो से तीन मिनट तक इसे पका लिए हैं। Roti noodles बनकर रेडी हो गया। देख सकते हैं कितने जल्दी बनकर रेडी हो गया। देखने में भी tasty लग रहा है। अगर आपके घर में काफ़ी रोटियाँ बच जाती है तो इस तरह से Roti noodles बनाइए। खाने में बहुत tasty लगता है। इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। अब इसे सर्व करके दिखाती हूँ। देख सकते हैं दिखने में कितना tasty लग रहा है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगा। इस तरह से Roti noodles बनाइएगा तो रोटी वेस्ट भी नहीं होगा, रोटी ख़त्म भी हो जाएगा, खाने में भी tasty लगेगा। आप भी ट्राई कीजिए, बनाइए, मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।